हेलो बच्चो आप सभी का हमारे यूटूब चैनल पर स्वागत हैं बच्चो अगर आप हमारे यूटूब चैनल पर हमें आप पहली बार देख रहे हैं तो सबसे पहले आप हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें फेर करें लाइक करें और आज हम बच्चों बात कर प्राइड आगले साफ नोट की तो ये देखते हैं राइजुएट्स क्या होता है राइजुएट्स इन ब्रायोफाइटा रूट्स और अपसेंट एंड इन प्लेश आप रूट्स ठ्रेड लाइक इस टेक्शर इस प्रिजेंट विच इस काल्ड राइजुएट्स बच्वों लोह अगर हम्य प्राइव्पाय। की बात करें ब्राइवोफाय। ज understanding होती है जैसे ले ऐसे हमारे अधरपवदों में जू है रूट पाये जाते और उस तरीके के रूट से यहां पर नहीं पाए जाते हैं लेकिन रूट की तरह ही एक इस टेक्चर पाया जाता है जो धागे की तरह होता है जिसे हम क्या कहते हैं राइज्वाइड्स कहते हैं आईए देखते हैं इनका फंक्शन क्या होता है इट हेल्प इन कोरिंग इनकोरिंग डाप्लाउंट तो सबस्टेंटम यह पौध्ष को क्या करता है इनके फिक्स करने में मदद करता और यह पौध्ष में वार्ट और मिर्नल के एट्व जर्षन में और अब्राइजोएट्स हमारे जो है यूनिसलुलर हो सकते हैं और अनब्राइजड हो सकते हैं ऐसे राइजोएट्स हमारे रिक्सिया और मार्केंसिया में पाए जाते हैं it may be multicellular branched with obliquiet septa sensors like funeria जी यह multicellular और branched भी हो सकता है ऐसा rhizoverync हमारा जो है कहाँ पाया जाता है फियोनेरिया में पाया जाता है it may be smooth world अगर हम टाईब की बात करें तो यह दो टाईब के हो सकते हैं smooth world rhizoarch हो सकते हैं और क्या हो सकते है ट्यूबर कुलेटेडon ट्यूबर कुलेटेड डोनों डॉवाइजोडस हमको कहां देखने को मिलता है मारकेंसिया में देखने को मिलता है यह जो ट्यूबर पुलेटर ट्राइजोयड्स होता है इसमें पैगलाई खूटी की तरह जो है संदचनाय देखती हैं जैसे इसमें दिखाया गया है यह एक ब्राइवफाइट का पौधा है जिसका मैन एकसेट दिखाया गया और इसमें य वीडियो को देखिए और यहां से इनको अपना नोट्स बनाइए और अभी भी आपके एक्जाम में 14 दिनों का टाइम बचा है तब तक आप जो है अपने एक्जाम को अच्छे से प्रिपेर करिए और हम आपको ऐसे जो है सेक्साने के सभी 60 दिरे-दिरे प्रोइट करते र